हेलो बच्चों, let's read the question first. The question says in which of the following gymnosperm coralloid roots have having nitrogen fixing cyanobacteria are found. तो बच्चों हमसे यहाँ पर पूछा गया है ऐसा कौन सा gymnosperms है जिनमें कोलोराइड रूट्स जिसमें कि आपको नाइट्रोजन फिक्सिंग cyanobacteria देखने को मिलता है, वो कौन से प्लांट में होती हैं। अगर बच्चों बात करें कोलोराइड रूट्स की, तो कोलोराइड रूट्स बेसिकली हम तब बोल रहे हैं जब किसी रूट, किसी रूट में एक एरिया हो cyanobacteria जहाँ पर रहता हो, जहाँ पर cyanobacteria रह सके, तो उस रूट में एक स्पेसिफिक एरिया होता है जिसमें कि आपको एक cyanobacteria रहने को मिलता है, रहने को देखने को मिलता है, सॉरी देखने को मिलता है जहाँ वो रहता है। और ये जो cyanobacteria होता है ये क्या करता है, नाइट्रोजन फिक्सिंग करता है, नाइट्रोजन फिक्सिंग में हेल्प करता है। तो इस टाइप की रूट्स को हम क्या बोलते हैं, तो हम कोलोराइड रूट्स बोलते हैं, जो कि किसी भी cyanobacteria को एक एरिया, एक स्पेसिफिक जोन प्रोवाइड करती हैं जिसमें वो रह सके और नाइट्रोजन फिक्सेशन कर सके। तो ऐसे रूट्स को हम क्या बोल रहे हैं, ऐसे रूट्स को हम बोल रहे हैं कोलेरॉइड रूट्स। अब ये रूट्स आपको देखने को किस में मिलती हैं, ये रूट्स आपको देखने को मिलती हैं बच्चों gymnosperms में। और gymnosperm में कौन सा प्लांट है बच्चों, gymnosperm में आपको ये रूट्स देखने को मिलती हैं साइकस में। साइकस यानी ऑप्शन नंबर बी। गिंको में नहीं देखने को मिलेंगी। पाइनस में बच्चों माइकोराइजल एसोसिएशन देखने को मिलेगा, में आपको कोलोराइड रूट नहीं देखने को मिलेंगी। और सेड्रस में भी ऐसा कुछ आपको देखने को नहीं मिलेगा। पाइनस में जो आपको देखने को मिलेगा वो होता है एक symbiotic association between your roots of higher plants plus fungi, इन दोनों का एसोसिएशन होता है, यानी कि सिम्बायोटिक रिलेशनशिप होता है, इसे हम माइकोराइजा बोलते हैं। तो ये आपको पाइनस में देखने को मिलेगा। बट हमसे यहाँ पर किसकी बात करी जा रही है, कोलोराइड रूट की बात करी जा रही है, जिसमें कि नाइट्रोजन फिक्सिंग बैक्टीरिया cyanobacteria मिलता है, वो आपका साइकस होता है। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा बच्चों, करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर बी। होप आप लोगों को ये सोल्यूशन समझ में आया बच्चों। Thank you, all the best.